भगवान हमारी इच्छाओं को क्यों पूर्ण नहीं करते? साधकों, कई सारे लोगों का यही सवाल है कि हम तो प्रभु से इतनी प्रार्थना करते हैं पर प्रभु हमारी एक भी मनोकामना पूर्ण नहीं करते। हम तो इतना नाम जप करते हैं, भगवान की पूजा करते हैं, फिर भी हमारी इच्छाएं क्यों पूर्ण नहीं होती? यही आज के 99% लोगों का सवाल है। आज इसी टॉपिक को अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, पूरे भारत में सनातन धर्म का प्रसार करना यह हमारा मिशन है। अगर आपको हमारे प्रयास अच्छे लगते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए। मित्रों, भक्तों को इस बात की बेचैनी रहती है कि हम तो इतनी साधनाएं करते हैं, फिर भी ठाकुर जी हमारी बातें सुनते क्यों नहीं हैं? क्या मेरी प्रार्थनाएं भगवान तक नहीं पहुंच रही? ऐसे उनके मन में संशय रहता है। मित्रों, ऐसा नहीं है कि प्रभु आपकी प्रार्थनाएं नहीं सुनते, प्रभु आपकी छोटी से छोटी बातों के बारे में जानते हैं। अगर हमारी इच्छाएं हमें माया में फंसाने वाली हो तो प्रभु आपकी इच्छा कभी पूर्ण नहीं करते। जैसे एक बच्चा आपको देखकर कहता है कि मम्मी मम्मी क्या मैं इसके साथ खेलूं, तब माँ उसे दो थप्पड़ लगाती है और उसे आग से दूर रखती है। अब वो बच्चा उस चीज के लिए कितना भी रोए फिर भी माँ उसकी इच्छा पूर्ण नहीं करती, क्योंकि उस बच्चे को नहीं पता कि आग हानिकारक है, पर माँ को तो पता है ना। वैसे ही हम जीव भगवान के बच्चे हैं, कृष्ण हमारे माता और पिता हैं, हम अल्पज्ञ हैं और प्रभु सर्वज्ञ हैं। हमारी इच्छाएं हो सकता है कि भविष्य में हमारी हानि करने वाली हो, इसलिए प्रभु ने उसे पूर्ण ना किया हो। प्रभु ऐसे कोई चीज नहीं करेंगे जिससे हमारी हानि हो। प्रभु हमें वो नहीं देते जो हमें चाहिए, प्रभु हमें वो देते हैं जो हमारे लिए सही है। प्रभु आपके पूर्ण जीवन को जानते हैं। अगर कोई चीज आपके लिए सही है तो प्रभु आप उसे मांगने से पहले ही पूर्ण कर देंगे। इसलिए गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कि योगक्षेमम वहाम्यहम्, यानी कि मेरे भक्तों का भरण पोषण मैं खुद करता हूँ। बहुत से लोग ऐसे अंदर की बातें नहीं जानते, इसलिए वो भगवान को गाली देते हैं। जब भी आप हरि भक्ति में आते हो तो आपके लाइफ का सारा कंट्रोल श्री हरि अपने हाथों में लेते हैं। अब आपका जीवन आपके हिसाब से नहीं चलेगा, अब वो उनके हिसाब से चलेगा। आप अपनी गलत इच्छाओं के लिए कितना भी रोएं पर प्रभु उसे बिल्कुल भी पूरा नहीं करेंगे। आप सिर्फ वर्तमान के बारे में सोचते हैं पर प्रभु भविष्य को देखकर आपके लिए सही चीजें करते हैं। जब भी आप आगे जाके अपने जीवन को मुड़ के देखोगे ना, तब आपको समझ आएगा कि प्रभु ने मेरे साथ ठीक ही किया, ऐसे आप बोलोगे। भक्ति कोई मनमानी चीज नहीं है, भक्ति शरणागति का मार्ग है। जितना आप कृष्ण की शरण में रहकर कार्य करेंगे उतना ही आप शांत और खुश रहेंगे। जितना आप अपने मन की बातें सुनेंगे उतना ही आप तड़पते रहेंगे। अरे भाई, भक्ति में आए हो ना तो थोड़ा सा तो भरोसा करो भगवान पे। श्री हरि हमारे वेल विशर हैं, वही हमारे असली संरक्षक, असली माता पिता और प्रेमी हैं। प्रभु पर पूर्ण विश्वास रखिए, तभी आप खुशी से जी पाएंगे। अब तक आपने माया पर पूर्ण विश्वास किया, तब क्या हुआ? आपकी बर्बादी ही ना। बड़ी कृपा है आप पर जो आपको हरि भक्ति मिली है। आपके जीवन का डोर बहुत ही सही हाथों में आ गया है। अब प्रभु आपका उद्धार करके ही दम लेंगे। अब इसका ये मतलब नहीं कि आप सारे कर्म छोड़ के आराम से बैठ जाएं, नहीं, आपको ऐसा नहीं करना है। आपको कर्म करना है पर पूर्ण शरणागति के साथ हमेशा अपने मन में यही भाव रखें कि प्रभु मेरे साथ सही ही कर रहे हैं, ये विश्वास आपको बचा लेगा। रामचरितमानस में भगवान श्री राम शबरी से कहते हैं कि चाहे भक्त के जीवन में बुरा हो रहा हो या अच्छा हो रहा हो, उसे सदैव मेरे पर पूर्ण विश्वास करना चाहिए। भगवत गीता में भी श्री कृष्ण यही कह रहे हैं कि सारे धर्मों का परित्याग करके इकलौते मेरे शरण में आ जाओ, मैं तुम्हें सारे पापों से मुक्त कर दूंगा, डरो मत। साधकों, ऐसे जब हम प्रभु की पूर्ण शरण में रहेंगे तब तक हमारा कल्याण होता रहेगा। प्रभु अचिंत्य हैं, इसलिए उनकी लीला को समझना मुश्किल है। हो सकता है कि अब आप बुरे हालात में फंसे हों, पर भगवान पर पूर्ण विश्वास करें, आप जल्दी ही इससे बाहर आ जाएंगे। भगवान आपके लिए जो सही है वो आपको देते रहेंगे और आपको आगे बढ़ाते रहेंगे। हमारा कर्तव्य है कि बस हम कृष्ण जी पर पूर्ण विश्वास करें और शरणागत होकर नाम जप करें। हमारे अंदर अज्ञान है, इसलिए हम प्रभु को नहीं समझ पा रहे हैं। हमारे अंदर बहुत अहंकार है, इसलिए हम भगवान के शरण में नहीं जा पा रहे। जब आपका अज्ञान और घमंड दूर हो जाएगा तब आपको पता चलेगा कि प्रभु आपसे कितना प्यार करते हैं। तब आप फूट फूट करके रोएंगे भगवान के सामने और अपनी गलतियों के लिए पछताएंगे। आप इस वीडियो को अवश्य देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इस वीडियो में आपके बहुत से सवालों के जवाब छिपे हुए हैं, एक बार इसे अवश्य देखिए। आखिर में यही कहना चाहूंगा कि आप बस नाम जप करें और भगवान के शरण में रहें। भगवान आपका हाथ पकड़ करके चलाते जाएंगे और आपका कल्याण कर देंगे। आपकी पढ़ाई और नौकरी सब प्रभु देख लेंगे, जो आपके लिए सही होगा वहां पे आपको सफलता दे देंगे। बस काम करते रहें और भगवान का आश्रय लें। अगर आपको कोई अन्य सवाल हो तो मुझे कमेंट अवश्य करें। तो आज के लिए बस इतना ही। हरे कृष्ण। दोस्तों, हम हमेशा सनातन धर्म के बारे में ऐसे ही गुप्त ज्ञान हमेशा लाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसे लाइक कीजिए, आप इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार वालों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और थर्ड बात क्या है कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आपको ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट हमेशा इस चैनल से हमेशा मिलती रहेंगी। इसलिए आप क्या कीजिए, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो stay blessed, stay awesome and go self made.